स्टूडेंट्स आपसे इस वीडियो में मैं दो चीज़ें इंपॉर्टेंट डिसकस करूँगा एक चीज यह है कि टोटल नीट की तयारी जो है टोटल प्रेपरेशन वो धाई हजार घंटे की है धाई हजार घंटे ठीक है यह पहली इंपॉर्टेंट चीज़ें दूसरी इं अनौंस हो गई है पर NTA और उससे पहले जब CBSE एक्जाम लेती थी माई के हर फर्स संडे को नीट का एक्जाम होता था और माई का है पहला संडे है ठीक है और इसके अंदर करीब 65 हवते बचे है ठीक है तो 2500 गंटे कहा से आता है यह नंबर हम आपको बार-बार रिमाइंड कराते रहेंगे क्योंकि यदि आपने इत्ते गंटे की पढ़ाई नहीं की तो आपका government college में selection होना बहुत मुश्किल है तो समझ लिजे क्या है तो NEET में selection याने government college में selection के लिए आपको दो चीज़े चाहिए ठीक है आपको दो चीज़े चाहिए पहली चीज़ यह है कि आपके concept clear होने चाहिए और दूसरी चीज़ है कि आपकी speed होनी चाहिए speed क्यों होनी चाहिए 180 question 180 minute में करने होता है 180 question 180 में concept build करने के लिए क्या करना होगा आपको theory आनी चाहिए और आपको theory की application आनी चाहिए ठीक है मैं बता देता हूँ इसका मतलब या theory का मतलब जैसे आप बहुत सारे students हमारा video course लेते आपने video देखे और video देखते वे notes लिए और उसके बाद NCRT का reading किया ठीक है जो लोग coaching जा रहे है video की जगे उन्होंने coaching में class में गए और किसी faculty ने खड़े हो के पढ़ाया इसमें करीब 10 गंटे लगेंगे per chapter और इसमें करीब 3 गंटे लगेंगे इससे आपको समझ में आ गया concept ठीक है हमारे case में video देखते वे notes से ना इसलिए important होता है कि आपको समझ आ जाती है उसके बाद आप NCRT का reading करेंगे तो समझ आएगा आप कहेंगे कि सर ये देखनी की जोथ कह है सिर्फ NCRT का reading कर लेता हूँ आपको समझ नहीं आएगा बार बार पढ़ते रहेंगे और end तक आपको कभी भी confidence नहीं आएगा फिर application की बात आती है application का मतलब है 100 questions minimum हर chapter में physics, chemistry के और 200 questions bio के इसमें करीब आपको 5 से 7 घंटे लगेंगे एक मिनट के लिए 7 घंटे लिख लेते हैं उसके बाद chapter का part test देंगे जिससे आपको ये पता चल जाएएगा आपको समझ वाया नहीं आया हम लोग ऐसा part test 30 मिनट का देते है और उसके बाद इस part test का solution देखेंगे हमारे case में इसके video solution होता है ये करीब 2 घंटे का होगा ठीक है तो ये सारी काहनी अब आप इन सब को count कर लीजे है न 10, 3, 13, 7, 20 22, करीब 22 97 chapter नीट के syllabus में ठीक है इसको आप 22 से multiply करेंगे approximately 2000 घंटे यहां से आ गए ठीक है ये number ध्यान रख लीजेगा syllabus complete करने के लिए syllabus complete करने के लिए आपको 2000 घंटे के तैयारी चाहिए minimum कुछ बच्चों को जादा कुछ को कम लग सकती है ये पहली बात हो गई अब इस वाले पार्ट पे आते है speed build करने के लिए क्या करना है speed build करने के लिए आपको कम से कम 25 mock test देने 180 question 180 minute वाले और ये 25 mock test देने में हर एक test के अंदर आपका करीब 20 घंटे का time जाएगा 10 से 15 घंटे revise करने में जाएगे test के लिए 3 घंटे का test और बचा हुआ time उसके बाद post-mortem का ये करीब 500 घंटे पर इसकी beauty ये है कि ना सिर्फ इससे आपकी speed बनेगी पर आप test के पहले जो syllabus है उसके लिए revise करेंगे तो वो आप revise करेंगे तो आपका continuous syllabus completion का काम चलता रहेगा और साथ में test का revision test के through revision होता रहेगा ऐसा नहीं कि 97 चैप्टर में दो चैप्टर आगे पड़े और पीछे के दो चैप्टर भूल गए वो नहीं होगा ठीक है तो ये दूसरी चीज़ हो गई speed building and revision ठीक है ये आप क्या हो गया 500 घंटे तो इस तरह से total मिला के 2500 घंटे हो जाते हैं ठीक है आप इस बात को समझ लीजिए कि ये 2500 घंटे की तैयारी चाहिए यदि आपको पहली बार government college में selection चाहिए बहुत बड़ी rocket science नहीं है NEET का exam मुश्किल नहीं होता problem ये है कि बच्चे ये 2500 घंटे लगाते नहीं है आप 11 में है आप अभी से तैयारी चालू नहीं करेंगे आप इसकी calculation लगाएंगे 2500 घंटे आपको 65 घंटे में पढ़ने करीब 40 hours per week आएगा और इसका मतलब हर रोज 5 से 6 घंटे आएगा हर रोज 5 से 6 घंटे आएगा ये आसान नहीं है एक लेवल पर आसान है मैं नहीं कहरा आपको डेली 18 घंटे पढ़ना है जहाँ पर भी आप सुन रहे है इतना पढ़ने की जुरुद्निया पर डेली आपको 5 से 6 घंटे पढ़ना है और जिन बच्चों का सेलेक्शन नहीं होता वो इस वज़े से नहीं होता कि उनमें इंटेलिजेंस नहीं है इंटेलिजेंस का कॉंट्रिबूशन आपके सेलेक्शन में एक परसेंट से जादा नहीं है 99 परसेंट आपका सपना कित्ता बढ़ा है और उसके लिए आप कित्ती मेहनत करने के लिए तयार है उसके उपर depend करता है और उसका मतलब यह है कि क्या आप इतना टाइम देते जितसे इतनी गंटे की तैयारी हो जाए यदि आप इतने गंटे की तैयारी नहीं करेंगे तो आपका selection नहीं होगा तो यह मैं इस वीडियो में explain करने की कोशिश कर रहा था कितना गंटा हरोज पढ़ना है देखिए अभी आप तैयारी चालू करेंगे तो इतना गंटा पढ़ना है जैसे जैसे आप delay करते जाएंगे यह भरता जाएगा तो फुली बच्चों आप लोग को ये वाली चीज clear हो गई होगी आपको कुछ भी सवाल है इसके बारे में आप मुझे इस वाले नंबर पर कॉल कर सकते हैं 9667591930 पर यदि आपको 2021 2 मई 2021 को crack करना है अभी से तैयारी चालू करें नहीं तो आप अपने आपको सफीशन टाइम नहीं दे रहे प्रॉपरली तैयारी करके